सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। Jassi Tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। Saturday सेकेंड मार्च 2024। और दोस्तों शनिवार को आज क्यों हो रही है ट्रेडिंग उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करूंगा, ऑलरेडी बता चुका हूं कि जो साइट, जो रिकवरी साइट है, डिजास्टर रिकवरी साइट है, उसकी टेस्टिंग है, उसके कारण आज दो सेशंस, एक नहीं दो सेशंस, छोटे-छोटे दो सेशंस होंगे। और दोस्तों एक खुशखबरी दे दूं, कुछ लोगों के लिए शायद ये खुशखबरी हो कि जो सेकंड सेशन होगा साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह वाला, उसमें मैं कोशिश करूंगा यूट्यूब लाइव आने की कोशिश करूंगा। I am not sure about it. Anyways, अब बात करेंगे कि क्या हो सकता है gap up, gap down, flat, और आगे करेंगे बात nifty bank nifty पर। लेकिन एक और चीज बता दूं कि कल रात्रि में एक सेशन हुआ था Zoom पर, फ्री सेशन फॉर ऑल था, जिसमें सबके लिए इनविटेशन मैंने फ्री दे रखा था कि कोई भी आ सकता है। उसमें काफ़ी लोगों ने भाग लिया, काफ़ी लोग उसमें मिस हो गए जिन्होंने नहीं लिया अब भाग, वो आना चाहते थे बट समय के कारण या किसी भी कारण अगर वो नहीं भी आ पाए तो घबराइएगा नहीं। मैंने वो ऑलरेडी वीडियो जो है Zoom एप्लीकेशन पे जो क्लास हुआ था उसका रिकॉर्डिंग का वीडियो डाल दिया है Zoom पर, इस पर यूट्यूब पर, और आप उसको भी देख सकते हैं। और उसका लिंक कहाँ होगा, लिंक आपको एंड स्क्रीन पे, इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे भी मिल जाएगा। अदरवाइज मेरे चैनल पर जाइएगा, ट्रेडिंग साइकोलॉजी लिखिएगा, सर्च में आपको मिल ही जाएगा। सब अब बात करेंगे 2 मार्च 2024 को क्या GAP up हो सकता है। जी हाँ, एक GAP up होने की उम्मीद लगाई जा सकती है, लेकिन कोई बहुत बड़ा GAP up होगा शायद मैं उससे, उसको कहने से घबराऊंगा कि बहुत बड़ा GAP up होगा। GAP up होगा इतना जरूर लग रहा है। कारण क्या है आप समझ लीजिए। कल की जो तेजी थी उसको स्पॉन्सर किया है डीआईआईज ने, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने उसको स्पॉन्सर किया है। अड़तीस सौ चौदह करोड़, तीन हजार आठ सौ चौदह करोड़ के नेट बाय में है आपके डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। और विदेशी संस्थागत निवेशक सर कल क्या करके गए हैं, 128 करोड़ का नेट बाय। बहुत ही थिन, बहुत ही थिन बाइंग की फिगर्स हैं उनकी, बहुत थिन फिगर्स हैं। इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि आज एक GAP up तो होने की उम्मीद नजर आ रही है, लेकिन कोई बहुत बड़ा GAP up हो तो इसकी थोड़ी उम्मीद कम नजर आती है। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले nifty. nifty अपने ऑल टाइम हाई क्लोजिंग कल दिया है बाईस तीन सौ अड़तीस, बाईस तीन सौ तिरपन का ऑल टाइम हाई कल ही लगाया है इसने। अब दोस्तों बाईस तीन सौ तिरपन, twenty two thousand three fifty three के ऊपर जब तक सस्टेन नहीं करता, मार्क माय वर्ड्स, सस्टेन नहीं करता, तब तक हम अपसाइड के बारे में नहीं सोचेंगे। Twenty two two three fifty three के ऊपर twenty two three ninety three और twenty two four thirty seven तक के लेवल्स देखने को प्राप्त हो सकते हैं।
डाउन साइड की बात कर लेते हैं। अब बाईस दो सौ हमारे लिए बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन गया है। बाईस दो सौ सपोर्ट है, बाईस चार सौ हमारे लिए रेजिस्टेंस है, बाईस चार सौ के बाद बाईस छह सौ ही रेजिस्टेंस बनेगा, उससे पहले रेजिस्टेंस कुछ नहीं है। अब अब हमारे लिए सपोर्ट है बाईस दो सौ, बाईस एक सौ अट्ठानवे, यानी ट्वेंटी टू टू हंड्रेड अगर कटेगा तो वहां से सेल का एक चांस बनता है ट्वेंटी टू वन फिफ्टी नाइन के लिए, ट्वेंटी टू वन फिफ्टी नाइन के नीचे ट्वेंटी टू वन वन एट, और अगर ट्वेंटी टू वन वन एट कट गया तो twenty two thousand sixty sixty four तक के लेवल्स हमको देखने को प्राप्त हो सकते हैं। अब लोग कुछ पूछेंगे कि साहब क्या हम नाइन डेमा के ऊपर हैं? बिल्कुल हम नाइन डेमा के ऊपर ही स्थित हैं, नाइन डेमा के ऊपर हैं और ट्वेंटी टू वन हंड्रेड नाइन पे हमारा नाइन डेमा बैठता है, बाईस एक सौ नौ पे नाइन डेमा बैठता है और बाईस हजार पे अब हमारा बीस डेमा बैठता है। तो बहुत बुलिशनेस दिख रही है। Any dip towards twenty two one hundred, twenty two thousand is likely to be bought, is likely to be bought. पर मुझे नहीं लगता कोई ऐसा खास अब डिप आने की यहाँ से कोई मुझे उम्मीद दिख रही हो। मुझे तो अभी ऐसा जो मार्केट की बुलिशनेस है जो इसने कल किया है, कल आप ये समझ लीजिए, कल इसने बृहस्पतिवार ही नहीं, कम से कम भी आप अगर देखेंगे कल तो फिर ऑल टाइम हाई लग ही गया है, तो फिर मतलब कोई ऐसी कोई वो थी ही नहीं कि मतलब पिछले पांच कैंडल्स को ब्रेक किया है, छह कैंडल्स को, इसने सभी पिछली सभी कैंडल्स को ब्रेक किया है। तो बुलिशनेस कितनी है वो आप समझ ही सकते हैं। bank nifty की बात कर लेते हैं दोस्तों। bank nifty की जब हम बात करते हैं, bank nifty ने तो भाई कल कमाल दिखा दी, लगभग लगभग बारह साढ़े बारह सौ पॉइंट प्लस गया है, ग्यारह सौ छियासठ पॉइंट्स प्लस में तो इसने क्लोजिंग किया, ढाई पौने तीन, two point five three percent to be precise तो इसने अपसाइड लगाया है कल, nifty से भी तेज। कल जो nifty में स्पॉन्सर कर रहे थे, डीआईआईएस कर रहे थे, और जो स्पॉन्सर सेक्टर कर रहा था वो बैंकिंग सेक्टर कर रहा था। IT भी कल नहीं चल रहा था, बैंकिंग ने कल कमाल दिखाया है और इंडसइंड बैंक फ्लैग बियरर था bank nifty का कल। साथ में जब सबका साथ था, कल तो सबका साथ था, कल वाली जो कहानी थी bank nifty में वो सबका साथ सबका विकास था। मतलब <laughs> HDFC bank भी चल रहा था, HDFC bank अभी भी नौ डेमा, बीस डेमा, पचास डेमा, मतलब डेमाज में अगर बात करूंगा तो भाई अभी भी वो सब डेमाज जो नीचे हैं उनको जब तक ऊपर की ओर नहीं आते तब तक उस पर थोड़ा देख सोच के चलिएगा। पर्टिकुलरली उस पर ट्रेड करना थोड़ा मुश्किल है अभी। बाकी bank nifty तो भाई बुलिशनेस दिखा रहा है। bank nifty कहता है कि 47,342 के ऊपर अगर हम चलना स्टार्ट करते हैं तब हम अपसाइड के बारे में सोचेंगे for a possible level of 47,454। 47,454 के बाद जो लेवल आता है वो आता है 47,644। कुछ लोग कहेंगे सर 47,500 का क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं है। 47,454 अगर सस्टेन कर गए तो ये समझ लीजिए 47,644 आएगा। 47,644 भी अगर कटा तो 47,777 तक के लेवल्स, और अगर वो भी कट गया तो 47,910 तक के लेवल्स देखने को जल्द ही प्राप्त हो सकते हैं। ये नहीं कह रहा आज ही हो सकते हैं, जल्द ही हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं डाउन साइड की। 47,000 now should act as a good support, but फिर भी अगर forty six nine, forty seven thousand टूटता है, 46,986 टूटता है, तो फिर हम एक बार को 46,903 तक के लेवल्स के लिए डाउन साइड पे जा सकते हैं। 46,903 टूटा तो 46,770, छियालीस हजार सात सौ सत्तर, 46,770, और अगर 46,770 टूटता है तो 46,696, 695 तक के लेवल्स भी डाउन साइड पे जा सकते हैं। बट ऐसा कब होगा? ऐसा तभी होगा जब HDFC bank कमजोर हो जाएगा और साथ में एक दो और बैंक उसके कमजोरी दिखाएंगे। हाँ, प्रॉब्लम अभी भी एफ I Is buying में उस तरह से नहीं आ रहे हैं जिस तरह से उनको आना चाहिए। डी I Is 3800 crore की नेट बाय में बैठ भी गए हैं और कल ले गए हैं स्पॉन्सर करके, तो मैं उसको कोई ज्यादा तवज्जो नहीं दे रहा, तवज्जो नहीं दे रहा, क्योंकि मेरे लिए जब तक एफ I Is buying में नहीं आते तब तक भैया कब कोई भी खतरा आ सकता है। तो इसलिए पोजीशंस को आज वैसे भी हल्का ही रखना है और वॉल्यूम्स को ज़्यादा शायद ना हो, ऐसा नहीं कह सकता कि नहीं होंगे, शायद ना हो वॉल्यूम्स, तो बहुत सोच समझ के कार्य कीजिएगा। और अब मैं एक बार, कुछ लोगों ने कहा कि साहब एक बार को ये भी बता दीजिएगा कि क्या करना क्या चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। कुछ जो स-, कल जो हमने ट्रेडिंग साइकोलॉजी में बात की उसके मेन पॉइंटर्स क्या थे। मेन पॉइंटर्स ये थे कि भाई 15 मिनट से ज़्यादा कभी किसी ट्रेड में नहीं रहना है। Nifty, bank nifty, fin Nifty, जो ऑप्शंस का ट्रेड है उसकी बात कर रहा हूँ। क्यों? अगर आप पहले 15 मिनट में ट्रेड में प्रॉफिट में नहीं है ना, बेसिकली समझ लीजिए 15 मिनट में आप प्रॉफिट में हैं तो आपको भी पता है कि कितनी बार आप बैठते हैं प्रॉफिट में। प्रॉफिट में ज़्यादा देर नहीं बैठते, आप निकल लेते हो। लेकिन जब लॉस में होते फिर बैठे रहते हो। So if in the first 15 minutes you are in losses, there is 90% chance कि आप उसमें प्रॉफिट में नहीं आओगे, आप उसमें प्रॉफिट में नहीं आओगे। तो भाई प्रॉफिट में लंबा खींच लो, लेकिन लॉस में 15 मिनट से ज्यादा मत बैठो, चुपचाप निकल जाओ, क्योंकि आप लोगों को पता ही नहीं स्टॉप लॉस क्या होता है। बस यही समझ लो 15 मिनट में प्रॉफिट में नहीं तो चुपचाप निकल जाओ, वो उसकी रिकवरी होगी, कोई बात नहीं, उसका टेंशन मत लो। 10 में से एक बार रिकवर हो सकता है, 10 में से 9 बार रिकवर नहीं होता। आप अपने आप से पूछेगा, आपको भी यही आंसर मिलेगा।
ठीक है जी। सो अगर पैसा कैपिटल बचाना है, कैपिटल को सेफगार्ड करना है, तो this is the best way to do it. Secondly, hold करके जाना बिल्कुल बंद कर दो। होल्ड करके जाते हो, प्रीमियम मीटिंग इतनी हो चुकी होती है, होल्ड करके जाते हो उस स्थिति में हो जब आप लॉसेज में होते हो। कभी प्रॉफिट में शायद ही कोई होल्ड करता है, जब आप लॉस में होते हो ना तब होल्ड करके जाते हो। क्यों? एक होप होती है कल को GAP up हो जाएगा, मैं पुट लेके गया हूं gap down हो जाएगा, कल को GAP up gap down हो भी जाए तब भी आप पहले ही लॉसेज में होते हो, उन लॉसेज को भी कवर करना मुश्किल हो जाता है क्योंकि वो बहुत बड़ा GAP up चाहिए, बहुत बड़ा gap down चाहिए, तब आप प्रॉफिट में आओगे उस केस में। चलिए दोस्तों FinNifty की बात कर लेते हैं। FinNifty बीस आठ सौ बयालीस पर कल क्लोज हुआ है, बीस आठ सौ twenty thousand eight sixty three के ऊपर जब तक नहीं चलता तब तक हम बाई साइड पे नहीं जाएंगे। ट्वेंटी एट सिक्सटी थ्री के बाद हमारे को लेवल आएगा twenty thousand nine hundred twenty, twenty nine twenty अगर ब्रीच करता है तो twenty nine eighty, twenty nine eighty breach करता है तो भैया फिर तो इक्कीस हजार पार, इक्कीस हजार पार पे आएगा आपका इक्कीस हजार नब्बे, सीधा सौ सौ पॉइंट के लेवल है यहाँ पे। अब डाउन साइड की बात कर लेते हैं। बीस पांच सौ, ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक कोई भी, ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक, फाइव हंड्रेड तक ये अच्छे बेसिस है। बीस छह सौ अच्छा बेस है, बीस पांच सौ अच्छा बेस है। यहां तक कोई डिप मिलता है वहां से बाइंग आएगी। फिर भी मैं कहता हूं बीस पांच सौ पिचानवे, नब्बे पचानवे अगर चला जाता है तो वहां से एक बार को सेल ऑफ आ सकता है बीस पांच सौ तक। बीस पांच सौ पे बुक कर लेना चाहिए, अच्छा रहेगा। बट उसके भी नीचे अगर जाता है तो बीस चार सौ तीस, चार सौ बीस तक जा सकता है डाउन साइड में। अब दोस्तों बात हमने NIFTY, BANKNIFTY, FinNifty की भी कर ली और जो ट्रेडिंग साइकोलॉजी का कल का क्रक्स है, जो कल रात का बैच था, जो कल रात की फ्री सेशन था, उसका क्रक्स भी बात कर ली है। अगर फिर भी उसको कोई देखना चाहता तो एंड स्क्रीन में मैंने उसका वीडियो लगा दिया है, वो देख लीजिएगा। बात कर लूं 10 मार्च 2024 के जो आने वाला बैच है। देखिए 10 मार्च 2024 से बैच स्टार्ट हो रहा है। ऑप्शंस ट्रेडिंग पर ही हमारा मेन फोकस रहेगा उसमें, और 11 डेज का वो बैच होगा। रात्रि में साढ़े नौ से साढ़े दस बजे बैच होगा। अभी भी उसमें सीट्स खाली हैं, आपको पता है मैं ज़्यादा लोग नहीं लेता, लिमिटेड लोगों को ही लेता हूँ। सीट्स खाली हैं, बुक करना चाहें तो बुक कर सकते हैं। टेन थाउजेंड रुपीज़ उसका फीस है, जो कि आप फ़ोन पे, पेटीएम, जी पे से पेमेंट कर सकते हैं। नंबर है seven eight three four eight seven six seven three six. अगर किसी को कोई जानकारी चाहिए तो सेम नंबर पर मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकता है। And my dear friends, please remember, उसकी रिकॉर्डिंग भी आपको प्रोवाइड की जाती है। किनको? सिर्फ स्टूडेंट्स को, सबको नहीं। जो सिर्फ जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स होते हैं, जो उस क्लास में आते हैं उनको। उसका ये मतलब नहीं है कि आप छुट्टी कर लोगे, छुट्टी छुट्टी बर्दाश्त नहीं करता मैं, ठीक है। तो अगर कोई आए तो भाई मेरे को समय चाहिए, ग्यारह दिन चाहिए, उसमें मैं अपना ट्रेड सेटअप भी आप लोगों के साथ शेयर करता हूं।
तो जो ट्रेड सेटअप के लिए कहते हैं ना, सर सेटअप दे दो, तो सेटअप लेना है तो भैया ग्यारह दिन लगेंगे, आ जाना, ठीक है। और रजिस्टर जल्द से जल्द कर लीजिएगा। उम्मीद यही करता हूँ कि आपको इस बारे में जानकारी होगी कि हम लोग सिर्फ रजिस्टर्ड नहीं है और जो भी बातचीत यहाँ की गई है ये सिर्फ और सिर्फ अकेडमिक पर्पसेस से की गई कि कोई बाय सेल का सजेशन नहीं है। लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया वीडियो को तो सब्सक्राइब करना, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना तो बनता है। शुक्रिया, नमस्कार and good luck for today. Bye bye.